नमस्कार, मैं आशीष हूं अमर उजाला से और इस वक्त हूं मैं उत्तर प्रदेश के उस सबसे सेंसिटिव ज़िले के आसपास के ज़िलों में, जहां पर कल एक बड़ी घटना हुई। कल बड़ी घटना हुई लखीमपुर में। लखीमपुर के पास में एक जगह पड़ती है pilibhit, जिसको मिनी पंजाब के नाम से जाना जाता है। हमारे साथ बहुत सारे आ, sikh community के लोग हैं जो उस विरोध प्रदर्शन में शामिल होने भी गए थे और उसके बाद इन्होंने अपने अपने ज़िले में और अपने अपनी लोकेलिटी में भी विरोध किया। हम जानना जानने की कोशिश करते हैं, इन लोगों से जानते हैं कि क्या ये समझते हैं उस पूरे घटनाक्रम को लेकर के, इनका क्या आ, सोचना है, क्या समझना है। जी आप लोग बताएं, आ, आप यहीं रहते हैं?
जी, मेरा नाम संदीप सिंह है, मैं इसी गांव से बिलोंग करता हूँ।
हाँ संदीप जी,
कल की जो घटना हुई पूरे देश ने देखा कि सत्ता पक्ष के गृह राज्य मंत्री, उनके बेटे ने किसानों को पीसफुली जो अपना आंदोलन कर रहे थे, केशव प्रसाद मौर्य जी का विरोध करने के लिए बैठे हुए थे, प्रोटेस्ट सारा खत्म हो चुका था, किसान अपने घर को वापस आ रहे थे, तभी मंत्री के बेटे की वहाँ कोठी पास में ही पड़ती है, तो जैसा कि बताया जाता है प्रत्यक्षदर्शियों के द्वारा कि वो अपनी गाड़ी में तीन गाड़ियाँ लेके निकले और किसानों को कीड़े मकोड़ों की तरह रौंदते हुए निकल गए।
आप लोगों में से कोई ऐसा है जो कल वहाँ प्रोटेस्ट करने गया हुआ था?
ठीक है,
आप लोग उसमें थे, शामिल थे या नहीं थे? आप
नहीं, कल उसमें कोई नहीं था यहाँ।
हम लोग तो यहीं सेवा में लगे हुए हैं, यहीं सेवा में लगे हुए हैं कल से।
नहीं,
किस तरीके की सेवा आप लोग आप
लंगर की सेवा चल रही है, आने वाली जो भी संगत है उनको लंगर छिका रहे हैं, चाय पिला रहे हैं।
तो आप लोगों को कोई इंस्ट्रक्शंस मिले थे कि आज विरोध प्रदर्शन हो रहा है, उसमें आप लोग इस तरीके की लंगर?
बिल्कुल, किसान यूनियन संयुक्त किसान मोर्चे की काल से ही हम लोगों ने यहाँ पे अपना धरना प्रदर्शन किया और शांतिपूर्ण तरीके से किया। गुरुद्वारे में आने जाने वालों के लिए लंगर व्यवस्था थी, जो जाम में फंसे हुए थे, बच्चे थे, उनके लिए मतलब किसी तरीके की किसी को परेशानी नहीं होने दी कि आप लोग जाम में फंसे हैं।
लेकिन आज तो आज तो वहाँ पर जो बातचीत हुई है, किसान नेता थे और उत्तर प्रदेश सरकार के नुमाइंदे भी थे और उसके बाद में पुलिस के अधिकारी भी थे, उन लोगों ने ये हुआ कि समझौता हुआ है, शायद पैंतालीस पैंतालीस लाख रुपए दिए जाएंगे और उसके बाद उनको नौकरी दी जाएगी। तो आप लोग इन चीज़ों से क्या कितना वास्ता रखते हैं?
नहीं, इस बात से सहमत हैं, मतलब जो भी हुआ है सही हुआ, जो फैसला किया है उन्होंने।
कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
आप लोग इसकी मांग कर रहे हैं, आप लोगों ने, आप लोगों जी
हाँ जी, बिल्कुल।
आप बताइए, आप यहाँ पे सुबह से हैं, किस तरीके का आपने यहाँ पे माहौल देखा? लोग पीछे, मैं जैसे दिल्ली से आ रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ लगातार बहुत सारी जगहों पे जाम लगा हुआ है, लोग जाने नहीं दिए जा रहे, लोग परेशान हो रहे हैं। इस पूरे हाईवे पर, जो आसाम हाईवे, इस पूरे रास्ते में जाम लगा हुआ है। आप लोगों ने अभी ऐसी सिचुएशन?
यहाँ ऐसी वैसे सिचुएशन तो थी, उसके बाद खोल दिया गया। जितने भी मतलब किसानी से संबंधित लोगों को किसी को रोका नहीं गया। हाँ, रा, राजनीतिक लोगों को रोका गया बस।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।